पन्नू को लेकर वही जो थ्रेट्स देता रहता है खालिस्तान मूवमेंट का आदमी, क्या कहेंगे आप? एक बार फिर उसने कहा है कि वो इंडिया पे अटैक करेगा और आ, मेरे ख्याल असेंबली का कहा है उनका, पार्लियामेंट की बात की है।
देखिए, मैं आज ये खासकर बात करना चाहता हूँ। कल परसों, कल एक स्टेट डिपार्टमेंट की जो प्रेस ब्रीफिंग थी उसमें एक क्वेश्चन किया गया पन्नू के हवाले से, तो फिर इसी जो कनाडा america के जो रिलेशनशिप है bharat के साथ, उसको डिस्कस करने के लिए क्वेश्चन रेज किया गया कि इस पे क्या होगा।
हम्म।
तो उन्होंने आगे से कहा है कि हमारे जो जॉर्ज फाइनर है एक इनके स्टेट डिपार्टमेंट के फॉरेन ऑफिस के, वो bharat गए और वो जाके bharat के एनएसए से मिले, डॉक्टर जयशंकर से मिले, तो उनसे भी ये बात की है और हम शवाहिद का इंतजार कर रहे हैं। लेकिन आज मैं ये बात करना चाहूंगा कि america का डबल स्टैंडर्ड क्यों है, जबकि आज एक जो नई खबर आई है, Gurpatwant Pannu जो है, जो कि अमेरिकन सिटीजन है, मैं बात ये करना चाहूंगा उनके पास दो सिटीजनशिपें हैं, एक कनाडा की और एक america की। तो उन्होंने आज थ्रेट की है एनिवर्सरी अटैक जो 2001 में अफजल गुरु ने किया था आ, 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 bharat की bharat की असेंबली पे, लोकसभा पे, जो उसके आ, उसके वहां पे अटैक किया था, उसकी एनिवर्सरी आ रही है। तो उस पे उन्होंने आज फिर एक दफा उन्होंने एक धमकी दी है, एक उन्होंने टेररिस्ट अटैक का एक अंदिया दिया है। लेकिन क्या वजह है कि आप उनके ऊपर अटैक पे करने पे america जो है वो शवाहिद चाहता है, वो केस उन्होंने कर दिया है, लेकिन ये दहशतगर्दी इसके बारे में क्यों नहीं सख्त स्टेप उठाया जा रहा है? He is an American citizen.
हम्म।
तो ये पॉलिटिकल, और मैं इसको कहूंगा कि पॉलिटिकल और जुडिशल जो है उस पे उसको प्रोटेक्शन दी गई है, दे रहे हैं america और कनाडा दोनों मिलके। लेकिन मेरा एक, एक ओपन चैलेंज ये है, आज कोई भी, आज कोई भी इंसान कांग्रेस पे अटैक करने की धमकी दे तो america किस तरह रिएक्ट करेगा उस पर? आज कोई भी शख्स जो है वो किसी अमेरिकन एयरलाइन को इस तरह, जिस तरह उसने एयर इंडिया का कहा था कि 19 नवंबर पे मैं कहूंगा कि कोई भी भारतीय इस पे इंडियन एयरलाइन पे ट्रेवल ना करे, एक उसने एक खौफ जो था, एक दहशत फैला दी थी पूरे bharat के अंदर।
हम्म।
तो फिर आज अगर कोई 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 शख्स, जिंदा शख्स कोई भी आज किसी अमेरिकन एयरलाइन को इस तरह थ्रेट करे तो किस कितने एफ सिक्सटीन उड़ेंगे, कितने ड्रोन उड़ेंगे, क्या आप दुनिया ऊपर से नीचे ये किस तरह करेंगे?
हम्म।
प्रीएम्प्टिव अटैक इन्होंने करके तो वहां पे इराक में एक भी वेपन ऑफ मैस डिस्ट्रक्शन नहीं मिला था, उसके उन्होंने चीथड़े उड़ा के रख दिए, मिलियंस और मिलियंस लोगों का जो बेदोशे लोगों का वहां पे उन्होंने मर्डर किया। लीबिया आज तीन मुल्कों में डिवाइड हो चुका है।
लेकिन मेरा मकसद है कि खुद ये अगर पूछा जाए तो ट्रूडो साहब कह देते हैं कि this is freedom of expression है। और वहां पे उन्होंने दुनिया भर के जो जितने दहशतगर्द हैं उनको पॉलिटिकल असाइलम के चक्कर में उन्होंने आ, मेरा मकसद इनके डबल स्टैंडर्ड है, उनको वहां पनाह दे रखी है। तमिलनाडु के जो लोग थे उनको इन्होंने पनाह दी थी। मुजीबुर रहमान का मर्डर है वहां कनाडा के अंदर खुला फिर रहा है, उसको कोई पूछने वाला नहीं है। और आज जो है एक अमेरिकन और कैनेडियन सिटीजन जो है, जो कि वांटेड है bharat के अंदर और मुसलसल थ्रेट कर रहा है sovereignty of India, sovereignty of the biggest democracy on the planet, और उसको कोई पूछने वाला नहीं है। उस पर किसी का कोई जुरिस्डिक्शन ही किसी कोर्ट की नहीं है। एयर इंडिया को मुसलसल थ्रेट किया था उसने और कोई पूछने वाला नहीं था। कहते हैं जी फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन है। आज उसने फिर एक असेंबली, और असेंबली का इजलास होने वाला है वहां पे, उनका लेजिस्लेशन का इजलास होने वाला है, और उसने वही जो एनिवर्सरी आ रही है 2001 की, जो अफजल गुरु ने वहां पे हमला किया था, तो उसी का उसने एक, एक, एक दोबारा एक नया ड्रामा बना दिया और कोई उसको पूछने वाला नहीं। मैं इस पे बिल्कुल, मैं इस पे आ, आ, ये मैं america के डबल स्टैंडर्ड पे मैं I will protest it. ये ज्यादती है बिल्कुल। उसको आप जब मेरा मतलब आपको प्रूफ चाहिए तो उनको भी तो प्रूफ चाहिए, उनको भी तो सुकून चाहिए। इस बंदे को या तो इसको लगाम दे, इसको रोके आप, इसको इस पे चार्जेस लगाएं, आप धमकियां दे रहा है। एक नेशनल एयरलाइन है, एक, एक इंडिया का सिंबल है एयर इंडिया, उसको उसने थ्रेट कर दी। आज उनकी जो है असेंबली का इजलास होने वाला है और फिर उसने फिर दोबारा थ्रेट कर दी और उसको कोई पूछने वाला नहीं। ये किस किस्म का expression of freedom of expression है? ये किस किस्म के ये बोलने की आजादी है कि लोगों का, मेरा मकसद एक थ्रेट कर रहा है कारोबार को, एक एक उनका नेशनल सिंबल एयरलाइन है उसको थ्रेट कर रहा है। आज उनके लेजिस्लेशन प्रोसेस होने वाला, उसका सेशन शुरू होने वाला है, फिर उसने नई थ्रेट कर दी। कोई उसको रोक, कोई लगाम देगा तो फिर है। ये क्या है, ये किस तरह करेंगे? अगर यहाँ पे 6 जनवरी का हवा बना दिया था आपने, वो फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन में नहीं आता, वो क्या ख्याल है? आज अगर यहाँ पे कोई america में बात करे कि इलेक्शन जाली हुए हैं, फौरन उसके पीछे पड़ जाते हैं, एफबीआई घर में चली जाती है, एफबीआई को केजीबी बना दिया इन्होंने यहाँ पे अमेरिकन के लिए, या अपने मुल्क के अंदर रिपब्लिकन के लिए उनका दूसरा स्टैंडर्ड है। तो वहां पे जो, जो ये अच्छी बात है कि जो मर्जी का, मेरे भाई उसको प्रोटेक्शन दे रहे हैं पॉलिटिकल और जुडिशल, ये ज्यादती है, मैं इस पे बिल्कुल प्रोटेस्ट करूंगा। आ, ये आज
मगर सर मगर सर कहीं ना कहीं फिर ये बात तो साबित होती है जो लोग पहले बात कर रहे थे कि जो इंडिया की सक्सेस है, चाहे वो चंद्रयान हो या दूसरे चीजें जो उनके यहाँ चल रही हैं, वो america को पसंद नहीं आ रही।
देखें, ये तो बिल्कुल बात ठीक है ना, सिर्फ 7.8% पे उनकी इस वक्त इकानमी तरक्की कर रही है। जिस तरह पहले भी आप और मैं बात कर रहे थे कि वो 5 ट्रिलियन की इकानमी बनने वाले हैं, और यही मैं, मेरी नजर में तो यही है इस वक्त वाशिंगटन डीसी के आ, में अंदर जो अमेरिकन के पेट में दर्द है वो यही है। उसकी वजह यह अपनी इकानमी स्लगिश है, अपने बच्चे पढ़ नहीं रहे हैं, अपने बच्चे नशों पे लगे हैं और जो तरक्की पे जा रहा है मुल्क उसको उसको रोकना चाहते हैं मेरे ख्याल में। तो ये मेरे भाई इस तरह तो नहीं होगा, इस तरह नहीं होगा। आपको you have to maintain a standard. आप अगर किसी के लिए चाहते हैं कि जी यहाँ पे हमारे अमेरिकन सॉइल के ऊपर ना करे, लेकिन अमेरिकन सॉइल के ऊपर अगर कोई बैठ के बार बार धमकियां दे रहा है, बार बार एक दहशत फैला रहा है, तो उसको कौन रोकेगा भाई? ये तो गलत बात है। खालिस्तान की बात, कितने लोग खालिस्तान को सपोर्ट करते हैं? कई दफा इसने कहा जी मैं रेफरेंडम कराना, वहां शो अप ही कोई नहीं करता, पंद्रह बीस लोग खड़े होते हैं वहां पे। लेकिन ये कि ये दौर ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी का झगड़े वाला दौर नहीं है भाई। टेबल पे बैठ के बात करो, अगर तुम्हें खालिस्तान का इतना इशू है, जाओ खालिस्तान में जाओ, इंडिया के अंदर, पंजाब के अंदर सरदार तो रहा कोई नहीं है, सारे तो बाहर चले गए, वहां खालिस्तान बना के उसमें रहेगा कौन? ये कैसी बातें करते? जितने पढ़े लिखे सरदार हैं सारे खुश हैं bharat के अंदर, कोई उनको इशू नहीं है। लेकिन पता नहीं कि क्या एक ड्रामा है, कारोबार बना दिया। जिस तरह मैं हमेशा कहता रहता हूं कि हमारा जिस तरह पाकिस, pakistan और मुसलमानों ने जिहाद का ड्रामा है, इधर दूसरी साइड पे देखो तो खालिस्तान एक कारोबार बन चुका है। तो ये बातें इनको रोकनी चाहिए। मुझे तो वो चले जो कुछ भी है, america के ऊपर आज अफसोस हो रहा है कि is an American citizen, Canadian citizen है वो, और उसके ऊपर एलिगेशन है bharat के अंदर। अगर आपको प्रूफ चाहिए तो उसको भी तो कोई लगाम दे, उसके ऊपर उसको भी कहें इस तरह की थ्रेट ना करें। अगर उनकी सॉवरेंटी
मगर सर pakistan भी तो सपोर्ट करता रहा है <clears throat> सर pakistan भी तो सपोर्ट करता रहा इस तरह के लोगों को, खालिस्तान मूवमेंट के जो लोग हैं उन्हें सपोर्ट किया, तो पंजाब तो pakistan में भी है, फिर बोले यहाँ पे बना लो।
कहते हैं there is a talk going on कि हमने अगर खालिस्तान बनाना तो हम लाहौर भी लेंगे, हमारी राजधानी थी पंजाब की वो। देखा जाए तो अगर वो महाराजा रंजीत सिंह की राजधानी तो लाहौर था, वो तो कहते हैं हमारे सारे सेक्रेड गुरुद्वारे वो है, वो तो अगर खालिस्तान लेंगे तो हम पूरा का पूरा बनाएंगे। लेकिन pakistan किस चीज को सपोर्ट नहीं करता शरारत में भाई, करता रहा है माजी के अंदर, सब करते रहे। लेकिन अब इनको कुछ मेरे ख्याल में अकल के नाखून आने चाहिए कि अब आगे नहीं चलेगा। अब देखें इस वक्त जो आपके फाइनेंशियल हालात हैं, पॉलिटिकल हालात हैं आपके, आपने कहाँ जाना है। और मैं ये चाहूंगा, मेरी ये ख्वाहिश है कि bharat के साथ अच्छे रिलेशनशिप हो, वहां से कुछ सीखें, कोई ट्रेड के बारे में बात करें, कोई टेक्नोलॉजी के बारे में बात करें, कोई आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की बात की जाए। ये दौर अब जो है, ये दौर ना जंगों का है ना नफरतों का है। मैं आज भी किसी से बात कर रहा था अपने किसी भारतीय दोस्त के साथ, उन्होंने कहा religious base religious based relationship ना बनाओ यार, कल्चर हमारा एक है, कल्चर को आगे लेके चले, हमारी हिस्ट्री एक है उसको लेके आगे चले, हमारी बहुत ज्यादा चीजें मुश्तरक हैं एक दूसरे के साथ, तो वो देखें। और खास कर, खास कर देखें, मैं जिस तरह पहले अर्ज करता रहा आपसे, मैंने पिछले सेगमेंट में भी कहा था कि मैं इस वक्त research कर रहा हूं टेक्सला पे।
सर जी।
मैं पहले आपको बताया कि मैं originally you can call me a researcher at the same time. मैं इससे पहले बुद्ध मत पे करता रहा हूं research, मैंने जैनिज्म को पढ़ा है, मैंने मैं तिब्बतन मंक्स और बर्मीज मंक्स की प्रैक्टिसेस को देख रहा था, उसमें डिफरेंस क्या है। और उसके बाद मैं अब टेक्सला के ऊपर research कर रहा हूं, बहुत पढ़ रहा हूं, खासकर चाणक्य सिविलाइजेशन उस दौर के अंदर, गुप्ता सिविलाइजेशन और इन चीजों के ऊपर पढ़ रहा हूँ, नंदा सिविलाइजेशन, अशोका, ये सारी चीजें मैं पढ़ रहा हूँ क्योंकि हमारा हेरिटेज है ये। और मैं ये बल्कि मेरे खिलाफ कई लोग बोलते हैं, मैं हमेशा ये कहूंगा उनसे, रिलीजियस लेंस से ना देखा करें इन चीजों को, हिस्टोरिकली लेंस से देखा करें, साइंटिफिक रिसर्च। मुझे मुझे प्राइड है इस चीज में कि जीसस क्राइस्ट के 1500 साल पहले चाणक्य सिविलाइजेशन, जो चाणक्य की किताबें टेक्सला यूनिवर्सिटी में थी, मैं मुझे प्राइड है उस चीज पे, मैं बिल्कुल इस पे मैं खुल के खुल के कहूंगा, मुझे कोई रिग्रेट नहीं है इस चीज में, मैं क्योंकि मैं I am not reading them from the religious point of view, I am reading them from historical point of view, from scientific achievements point of view, और उसमें मुझे प्राइड है इस चीज में और होनी चाहिए। मेरे ख्याल में इस खित्ते में जो लोग बसते हैं उनको प्राइड होनी चाहिए कि 150 एडी, 200 एडी में इतना बड़ा इल्म का सरमाया था यहाँ यहाँ पे। हम पे हमेशा यही इल्जाम लगाया जाता है कि हम लोग दुनिया से पीछे, हम दुनिया से बहुत आगे थे और हम आगे जाना चाहते हैं और जाएंगे, ये पूरा खित्ता जाएगा।
बिल्कुल ऐसा ही है। लेकिन सर जो नई थ्रेट आई है इसकी तरफ से, पन्नू की तरफ से, आपके ख्याल से ये कितनी चैलेंजिंग है इंडियन गवर्नमेंट के लिए, और क्या इससे वो आ, कुछ घबराएंगे या उनकी जो एक प्रोग्रेस की स्पीड जारी है क्या वो कम करने की कोशिश की जा रही है?
देखिए, ये एक तो एक तो मैं बताना चाहूंगा कि थोड़ा सा बैकग्राउंड बताना चाहूंगा कि पन्नू गुरप्रीत ये ये इमिग्रेशन वकील थे। इनके पास ज्यादातर जो अपने हमारे सरदार भाई जाते थे पॉलिटिकल असाइलम, जो कि बॉर्डर क्रॉस करके इलीगल लोग आते थे, इकोनॉमिक उनकी माइग्रेशन होती थी, वो पॉलिटिकल माइग्रेशन नहीं होती थी। तो उनको इन्होंने वो क्योंकि इनके कारोबार का हिस्सा था, क्योंकि इमिग्रेशन लॉ की प्रैक्टिस करते थे, तो इन्होंने ट्रबल पर बता के तो सारे लोगों को यहाँ ग्रीन कार्ड वगैरह लेके देना होता था। इस, इसके अलावा कुछ भी नहीं है इससे। हाँ, लेकिन देखें, जब एक थ्रेट की जाती है एक बंदे और फिर उसको मीडिया प्रमोट करता है, सोशल मीडिया प्रमोट करता है, उस पर टिकटॉक चलते हैं, उसके ऊपर इंस्टाग्राम चलते हैं, तो फिर वहां पे लोग कहीं घबराते हैं उस चीज को देख के कि यार एक ये क्या हो रहा है वहां पे उस खत्ते में। अल्टीमेटली एयर इंडिया को नुकसान हुआ होगा, हो रहा होगा, और अब इसको ओपन चैलेंज कर देना कि मैं अटैक करूंगा असेंबली के ऊपर, ये मेरे ख्याल में इंटरनेशनल लॉ के और ये सब चीजों की खिलाफ वर्जी है और इसके ऊपर जुडिशियल केस होना चाहिए और इसके ऊपर पाबंदी लगानी चाहिए कि ये इस तरह के बयानात ना दे। अगर इसको जो कुछ भी है, अगर कोई चीजें हैं तो भारत जाए, वहां जाके बात करे भी, देखें मैं ये चाहता हूं, लेकिन ये कि कारोबार ये करना, ये सारा करना, और इसकी सपोर्ट क्या है, ये बार बार इसको कोई सपोर्ट नहीं है। मैं तो यहाँ बैठा हूँ कनाडा में, मेरे बहुत ज्यादा दोस्त हैं यहाँ पे। मैं आपको पता है जिस तरह मैं भारतीय और सिख खासकर कम्युनिटी में मैं इन्वॉल्व हूं, मैं कोई मुझे पता है इसकी कोई सपोर्ट नहीं, कोई सपोर्ट नहीं इसके पीछे।
मगर सर अमेरिका को क्या इंटरेस्ट है कि अमेरिका इस तरह के लोगों को सपोर्ट कर रहा है, इस तरह के लोगों को बात करने दे रहा है? pakistan अगर ऐसा कर रहा होता वो तो फिर भी मेरी समझ में आता है कि हिंदुस्तान pakistan के टर्म्स ठीक नहीं, लेकिन अमेरिका की तो बहुत दोस्ती है हिंदुस्तान से, फिर आखिर वो क्यों उस किस्म के लोगों को आगे बढ़ने देता है या बात करने देता है? इस, ये तो खुल्लम खुल्ला एक तरह का थ्रेट दे रहा है ना कि मैं असेंबली को उड़ा दूंगा या मैं एयरलाइन को ये कर दूंगा, उसके बावजूद अमेरिका जो है वो खामोश है।
देखिए, यही तो मैं इसीलिए तो आज मैं खासकर चाह रहा था कि आपसे बात करूं इस चीज पे कि डबल स्टैंडर्ड है इनका, ये अच्छी बात नहीं। और दूसरा मैं ये कहता हूँ, लेकिन लेकिन आरजू यहाँ ये बताना चाहूंगा, america का माजी अगर देखा जाए तो america दोस्त किसी का भी नहीं है।
जब जब जी।
america सिर्फ दोस्त है अपने अमेरिकन नेशनल इंटरेस्ट का। america दोस्त है इस वक्त bharat का कुछ चीजों की वजह से, मैं दो चार बता देता हूँ। एक तो चाइना की वजह से, ग्लोबल साउथ की वजह से, और दूसरा जो इस वक्त जो भारतीय डायस्पोरा का इन्फ्लुएंस है वाशिंगटन डीसी में, इसलिए अगर इनको इन चीजों का तोड़ निकल आया तो कल को ये दोस्त किसी के नहीं है। अमेरिकन जो है माजी में देख लें, सद्दाम हुसैन के भी बहुत दोस्त थे ईरान ईरान के साथ जंग कराने के लिए बहुत दोस्त थे उनके, आ, उनके साथ भी इनके रिलेशनशिप थे, क्या किया इन्होंने उनके साथ। आ, इसी तरह कई मुल्कों के साथ इनके इस तरह के रिलेशनशिप रहे हैं, लेकिन American they are not themselves not trustworthy allies. और मैं उसमें, और bharat को इस चीज का पता है, मैं समझता हूँ डॉक्टर जयशंकर और मोदी साहब की जो एडमिनिस्ट्रेशन है वो दे नो इट एग्जैक्टली. इसी वजह से उन्होंने uh, कभी अपने सारे एग्स एक बास्केट में नहीं रखते, रशिया के साथ रिलेशनशिप रखते हैं, रशिया से तेल लेते हैं, दूसरे ममालिक से आ, उनके साथ रिलेशनशिप है उनके, तो वो सारे अपने एग्स उस बास्केट में नहीं रखते। और दूसरा अगर मुझसे पूछे तो मेरे ख्याल में India has upper hand on this relationship with India और america. उसकी वजह यह है कि इकानमी उनकी स्ट्रॉन्ग है, डायस्पोरा उनका स्ट्रॉन्ग है, टेक्नोलॉजी पे ग्रिप है उनकी, पॉलिटिकल स्ट्रेंथ है उनकी, और दूसरा इस वक्त जो है चाइना दुनिया की सबसे बड़ी थ्रेट america की नजर में है और उसको कर्टेन सिर्फ bharat ही कर सकता है और कोई नहीं कर सकता।
बिल्कुल ऐसा ही है, लेकिन सर बहरहाल इस चीज़ के ऊपर यकीनन bharat की गवर्नमेंट को ख़ास इस, इसको देखना चाहिए, इसलिए कि अभी तक बोल रहा है कि और खुदा।